नमस्कार, मैं आपके साथ Mahendra Shrivastava और आज हम लोग हैं जावद विधानसभा क्षेत्र में। नवंबर में विधानसभा के चुनाव और इस बार संभावना बन रही त्रिकोणित संघर्ष यहाँ पर होगा। मंत्री ओम प्रकाश सकलेचा, समंदर पटेल और पूरन अहीर, संभावित मुकाबला इन तीनों में यहाँ पर होगा। और मेरे साथ हैं पूरन अहीर, जिस बार पूरी दावेदारी करें विधानसभा चुनाव लड़ने के लिए। पूरन जी, आपका स्वागत और अभिनंदन।
धन्यवाद श्रीवास्तव जी।
पूरन जी, विधानसभा का चुनाव है, पिछली बार आप जिला पंचायत लड़े, जिला पंचायत में पार्टी ने आपको टिकट नहीं दिया, निर्दलीय आप लड़े, कैसा परफॉर्मेंस रहा आपका जिला पंचायत में?
देखो, जिला पंचायत पंचायती राज में बाईस साल की उम्र से चुनाव क्षेत्र में लड़ता आ रहा हूँ और बाईस साल की उम्र में पहली बार सरपंच चुन के बावल पंचायत जो नई बावल है वहाँ से सरपंच चुने, दूसरी बार फिर वहाँ से सरपंच बने और तहसील सरपंच संघ अध्यक्ष भी मैं उस समय मेरे को सरपंचों ने सबने मिलकर चुना और पूरी विधानसभा के जो सरपंच है पंचायती राज वाले सभी सरपंचों के साथ मैंने पाँच साल काम किया और समन्वय बिठा के और उसके बाद जिला जनपद पंचायत से चुनाव लड़े। एस टी एस सी का वार्ड आने से मेरा जो स्वयं का वार्ड जो है फिर तारापुर, उम्मेदपुरा, केलूखेड़ा और बरखेड़ा कामलिया जो जनपद क्षेत्र है वहाँ से चुनाव लड़े, वो भी निर्दलीय चुनाव लड़े, पार्टी ने अधिकृत उस समय भी नहीं किया था। और अभी हम दोनों ही पति पत्नी चुनाव ऐसा कोई लड़ने का प्लानिंग नहीं थी कि एक जने को अधिकृत कर दें, उसमें ये हम पाँच साल सात साल पद पे रहे हैं तो जनता के बीच जाएं, वो एक तरह से परीक्षा जैसा रहता है, पाँच साल में अच्छा किया है बुरा किया है, एक परीक्षा देनी थी। चुनाव लड़ लिए, बारह हज़ार छब्बीस वोट से जिला पंचायत का चुनाव जीते हैं।
जीते हैं आप,
जबकि सबसे बड़ी बात यह एक सामने जो उम्मीदवार थे मेरे मित्र हैं मुकेश जी पाटीदार, उनकी बहू जो हमारे परिवार की सदस्य हो जैसे वो थे और उनका कोई नेगेटिव पूरे क्षेत्र में कुछ भी नहीं था। और वो आदमी चुनाव मुकेश जी के नाम से जो चुनाव लड़े हैं, मुकेश जी जैसा चेहरा था और उस आदमी के सामने चुनाव लड़ना मतलब मेरे को भी कई बार लगा कि ऐसे व्यवहारिक आदमी के सामने अपन चुनाव लड़ रहे हैं, चुनाव के नतीजे कुछ भी आ सकते हैं। लेकिन जनता ने वो देखते हुए कि मेरा भविष्य देखते हुए और जो दोनों उनके मित्र और मेरे मित्र सब साथी हैं, उसके बाद भी जनता ने इतना बड़ा रिजल्ट दिया है। उनके समाज के वोट, जो पाटीदार समाज यहाँ खूब वोट थे, उन्होंने समाज और सबसे ऊपर उठ के और मेरे को बेटा मान के मेरे साथ सब लोग रहे हैं। कहीं ना कहीं उनका मन भी मेरे ऊपर ऐसा था मुकेश जी का कि यार कहाँ अपन चुनाव लड़ रहे हैं, उनको भी किसी कारणवश चुनाव यहाँ लड़ाया गया। तो इतना बड़ा अंतर जनता ने दिया है एक अच्छे आदमी के सामने। तो मैं बचपन से यहाँ रह रहा हूँ, ये दोनों ही बाहरी व्यक्ति हैं, समंदर जी पटेल हैं, इंदौर के निवासी हैं, जिनका नाम सुनने में आ रहा है कांग्रेस से सूची जो है जारी होने वाली है, और दोनों ही बाहरी व्यक्ति हैं। बीस साल में यहाँ स्थानीय आदमी कोई चुनाव नहीं लड़ा है।
पक्का कर लिया चुनाव लड़ना विधानसभा का?
देखो, ये तो पिछले पाँच साल पहले मैंने टिकट मांगा था और लगभग पंद्रह हज़ार लोगों ने क्षेत्र की बहन बेटियां और माननीय मुख्यमंत्री जी की विकास यात्रा आई, यहाँ पे स्वागत किया था और जो शक्ति प्रदर्शन जिसको बोलते हैं, कार्यकर्ताओं ने शक्ति प्रदर्शन भी किया था, उसके बाद भी पार्टी ने इनको पिछली बार अधिकृत कर दिया था पार्टी की तरफ से। तो वो जायज़ है कि हाँ ठीक है, टिकट सब मांगते हैं। और रही बात ये पार्टी के काम और विचारधारा से मैं इतना जुड़ा हुआ हूँ कि अभी मेरे पास जैसे कांग्रेस से भी पहले ऑफर आया था, आज से आठ महीने पहले मैंने मना कर दिया। बसपा, आम आदमी और दूसरी पार्टियाँ जो है उन सबका जो ऑफर आया तो हमने मना कर दिया। ये विचारधारा की बात है, मेरी विचारधारा भारतीय जनता पार्टी का मैं कार्यकर्ता हूँ और मेरे मन में ये है कि मैं जो विचारधारा है वो मेरे से कोई छीन नहीं सकता है। मैं चुनाव लड़ना मेरा तय है, कर लिया है। और जन, और भारतीय जनता पार्टी से कोई नाराज़ नहीं है। यहाँ का क्षेत्र जो है भारतीय जनता पार्टी से नाराज़ नहीं है। कार्यकर्ता
आप तो चुनाव में उनके खिलाफ आपको बोलना पड़ेगा, भाजपा के खिलाफ विचारधारा, विचार, आप विचारधारा आपके भाजपा की
नहीं, भाजपा के, भाजपा में एक व्यक्ति विशेष के खिलाफ चुनाव लड़ा जा रहा है यहाँ, भाजपा के खिलाफ चुनाव नहीं।
सिंबल तो कमल का फूल है।
नहीं वो है ना, अभी थोड़े दिनों के लिए भूल जाएंगे, डेढ़ महीने के लिए भूल जाएंगे सिंबल, वो मोदी जी के लिए वापस तैयार है। सिंबल है, सिंबल कोई किसी की बपोती नहीं है कि इस प्रकार से कोई ऊपर से ये कर देगा और मान लेंगे लोग, संभव भी नहीं है इस चीज़ का।
जब आप चुनाव लड़ेंगे निर्दलीय पार्टी तो आपको पार्टी से बाहर कर देगी,
बिल्कुल पार्टी से मैं किस कौन से पद पे हूँ जो मेरे से मेरे को पार्टी से बाहर निकालेंगे? इन्होंने कौन से पद पे लिया क्या आज दिन तक? एक कार्यकर्ता के पद से किसको कौन, कौन कैसे बाहर कर सकता है? मैं कार्यकर्ता हूँ, मेरी विचारधारा मेरे से कैसे छीन लेंगे?
तो कैसे बोल पाएंगे भाजपा के खिलाफ?
नहीं, भाजपा के खिलाफ बोलने की जरूरत कहाँ है? भाजपा के जो लोग ऊपर हैं वो बंधे हुए होंगे इनसे, कोई दबाव में वो होंगे, मैं दबाव में नहीं हूँ, मेरे क्षेत्र की जनता दबाव में नहीं है।
जी जी जी। ये बताइए पूरन जी, चार बार के विधायक और पांचवी बार इस बार फिर मैदान में आ रहे हैं, इतना सब कुछ आप मुझे बता रहे हैं कि जो जावद में जो स्थितियाँ बन रही है, तमाम जो आपने बात मेरे से करी है, पब्लिक ने इनको चुन कैसे लिया?
नहीं, देखो ये पब्लिक वोट दे रही है शिवराज जी को, मोदी जी को। हर बार मतदान जो हो रहा है ये इसी नाम पे हो रहा है।
अभी भी उसी नाम से मतदान होगा।
नहीं, इसी नाम से इसलिए नहीं होगा क्योंकि वो जानते हैं क्षेत्र में मैं यहाँ का हूँ और पहले ऑप्शन ये कांग्रेस को वोट देना पसंद नहीं करते हैं लोग, और कांग्रेसी उम्मीदवार दोनों जो निर्दलीय थे वो भी कांग्रेसी उम्मीदवार थे और जो पार्टी से थे वो कांग्रेसी उम्मीदवार थे ही। दोनों को मिला के पिचासी हज़ार वोट पिछली बार कांग्रेस को लगभग मिले हैं, चौरासी हज़ार वोट, और ये इनको बावन हज़ार वोट मिले थे।
मुकाबला सकलेचा जी से है या समंदर पटेल से?
देखो मेरा मुकाबला इन दोनों से किसी से नहीं है। मेरा मुकाबला, मैं चुनाव नहीं, मेरे क्षेत्र की जनता चुनाव लड़ रही है और जनता जो चाहेगी वो करेगी। मेरा इन दोनों से कोई मुकाबले वाली बात ही नहीं है।
पूरन अहीर जी चुनाव जीत गए तो क्या बदल जाएगा जावद विधानसभा में?
हाँ, जावद में ये बदल जाएगा कि जो धरातल की बातें हैं, जो समस्याएं आ रही है। देखो विकास, मैं सरपंच रहा हूँ, मैं कोई नई एक अनाड़ी बात मैं नहीं कर रहा हूँ, मैं सरपंच रहा हूँ पूरे मध्य प्रदेश में तेईस हज़ार पंचायतों में लगातार विकास में मेरी पंचायत तीन साल तक वित्तीय वर्ष तक अव्वल रही है।
अच्छा बताइए पूरन भाई, चुनाव जीत गए, कौन से ऐसे पांच काम विकास के आप करेंगे?
देखो क्षेत्र में सबसे बड़ी समस्या है खेती किसानी। सत्तानवे परसेंट यहाँ किसान है, सत्तानवे परसेंट क्या हंड्रेड परसेंट किसान है। कारण ये जो व्यापारी है उनके पास भी खेती है और खेती के लिए जो चीज़ें चाहिए और जो सुविधा होनी चाहिए वो सुविधा पे इन्होंने बिल्कुल भी ध्यान नहीं दिया कभी।
आप क्या करेंगे? मैं
मैं मैं यही कह रहा हूँ कि खेती किसानी के लिए जो समस्याएं हैं लोगों के लिए, वो सबसे पहले तो खेती किसानी का काम करना है और उसके बाद जो शिक्षा के ऊपर जो होना चाहिए, मेडिकल जो लोगों के साथ जो समस्या आ रही है, वो चीज़ें मूलभूत आवश्यकता जो लोगों की है उस पर फोकस करके वो काम कराएँगे।
क्या बदल जाएगा आपके होने से?
मेरे होने से मैं कोई जादूगर नहीं हूँ, लेकिन मैं कह रहा हूँ आपको कोई प्रयास करूँगा और दिन रात एक कर दूंगा मेरे क्षेत्र के जो जो समस्याएं हैं और क्षेत्र में जो जितनी प्रकार की समस्याएं।
अब ये बताइए, आपके समंदर पटेल, ओम प्रकाश सकलेचा बड़े लीडर हैं दोनों, इनके सामने संभव है कि आप चुनाव जीत रहे हैं?
देखो, ये बड़े लीडर हैं, बड़े लीडर तो बड़े लीडर, अरे देखो मैं मैंने तो मैंने तो मेरे कार्यकर्ताओं को, मेरे कार्यकर्ताओं बिल्कुल है मेरे को, और इक्यावन हज़ार प्लस वोटों से चुनाव जीतूंगा।
संभव है? आप मानते हैं पब्लिक इतना वोट आपको कर दे, कांग्रेस भाजपा को बाईपास करके पूरन अहीर को वोट दे देंगे, इतनी उम्मीद आपको है? तो जीतने के लिए लड़ रहे हैं, हारने हराने के लिए लड़ रहे हैं आप?
अरे मैं तो मेरे जीतने के लिए चुनाव लड़ रहा हूँ। मैं मेरे जीतने के बाद मैं मेरी जनता की सेवा साथ में रह के और जो सेवा करनी है, मैं तो सामने देख ही नहीं रहा हूँ मेरे सामने कौन है।
जी।
और जो आप कह रहे हो कि इतने बड़े कैंडिडेट हैं और इतना पैसा है इनके पास, पैसे से चुनाव अगर जीता जाता तो हैं, कोई पब्लिक पसंद नहीं करती है, सामने आ जाएगा रिजल्ट।
पब्लिक तो पसंद करते हैं ना साहब दोनों को, पब्लिक तो पसंद करते हैं,
मैं क्या बोलूँगा, अब रिजल्ट आएगा सामने तब। मैंने तो कह दिया मैं इक्यावन हज़ार प्लस वोटों से।
क्योंकि तीसरी शक्ति मालवा अंचल में कभी उभर के सामने नहीं आई कि दो राष्ट्रीय पार्टी को हटा कर तीसरा व्यक्ति चुनाव जीत जाए, ये स्थिति सामने अभी तक तो नहीं देखी।
इतिहास इतिहास हमेशा बनते हैं टूटने के लिए, और अब क्या आप इतिहास में पूरे मध्य प्रदेश में और पूरे माननीय मोदी जी तक यहाँ एक एक बच्चे की आवाज़ जाएगी और देखना आप मोदी जी बुला के जीतने के बाद मोदी जी से मिलूंगा और आपके सामने बताऊंगा।
सरकार किसके बनेगी प्रदेश में?
सरकार तो देखो भारतीय जनता पार्टी ने जो काम किए हैं और जो मोदी जी की विचारधारा है, सरकार भारतीय जनता पार्टी की बन रही है और जो विचारधारा है लोगों की और जो क्षेत्र में उन्होंने काम कराए हैं।
जी। जावद में वही जनता मोदी जी की विचारधारा, शिवराज की विचारधारा का पालन जावद में भी करती है, उनको तो कमल का फूल दिखेगा ना साहब।
हाँ है ना, हाँ जावद में करेगी ना। नहीं, कमल का फूल नहीं दिखेगा साहब, कमल का फूल अभी थोड़े दिनों के लिए रेस्ट पे है और जब वापस इस चुनाव के बाद जो है स्थिति जहाँ जाना है उनको मालूम है, मैं भारतीय जनता पार्टी के साथ जाऊंगा। मेरे विचारधारा
देखिए, आप भाजपा से हैं, हाँ। अक्सर देखा जाता है कि भाजपा का वोट अक्सर कमल के फूल को जाता है, कभी दूसरी जगह नहीं जाता है, कैसे लोग वोट बदलेंगे?
नहीं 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 नहीं, देखो अटल जी ने भी ये चीज़ कही है और दीनदयाल जी ने भी ये बात कही है, कैंडी मतलब पार्टी से ज़्यादा कैंडिडेट को देखना ज़रूरी है और अगर इस प्रकार के लोगों को आप देखेंगे, चुनेंगे, हाँ ठीक है पार्टी की कोई मजबूरी होगी उनको।
जी। हम्म।
आज जो स्थिति है, एक पंचायत का कोई सी भी पंचायत आप उठा के देख लीजिए, शुरू वहाँ से शुरू गिने, पहली पंचायत से धालडी पंचायत जो है वो या कदवासा से लगा के अपने फुसरिया पटियाल पंचायत से लगा के आप उधर से ले लिए, वो पहली पंचायत है और इधर से गिने तो आखिरी पंचायत है। किसी भी पंचायत में आप जाइए, सौ लोग जो कार्यकर्ता कम से कम, और एक एक पंचायत में हर युवा को मैं जानता हूँ, हर बुजुर्ग को जानता हूँ, इतने सालों से घूम रहा हूँ, पारिवारिक, सामाजिक और सब रात दिन एक दूसरे के काम आने वाले जो लोग हैं वो चुनाव लड़ रहे हैं। उस समय केवल वीरेंद्र कुमार जी सकलेचा चुनाव लड़े थे, आज जावद का बच्चा बच्चा चुनाव लड़ रहा है।
कमल के फूल के साथ आप बड़े हुए, कमल के फूल ने आपको वहां पहुंचा और उसी कमल के फूल के साथ आप अपोजिशन में खड़े होंगे, आपका मन मानता है अंदर से?
देख देखो एक चीज़ है, कमल के फूल ने मुझे यहाँ तक पहुँचाया, ये चीज़ नहीं है।
क्यों?
मैं विचारधारा है, विचारधारा से मेरी बात सुनिए आप, विचारधारा मेरी है।
आपने कहा ना कि मेरी विचारधारा भाजपा के
मैं जब कह रहा हूँ, मैं सरपंच बना हूँ दो बार, ठीक है,
नंबर अपना रहेगा जीतने का, अब दूसरे नंबर पे किसका?
बिल्कुल मैं आपको कह रहा हूँ, जब नहीं, दूसरे नंबर पे तो दूसरे नंबर के दूसरे तीसरे की कोई बात ही नहीं इन लोगों की।
को बिठा रहे हैं आप? और तीसरे पे कौन जाएगा?
मैं इक्यावन हज़ार प्लस वोटों से चुनाव मेरे को मेरे मेरे को जो चुनाव सेकंड वाली स्थिति इनके दोनों के जो हैं, दो ये दोनों ही बाहरी हैं, दोनों की स्थिति लोगों को मालूम।
सेकंड कौन रहेगा?
अब जो जनता इनके पक्ष में, जो इनके कार्यकर्ता हैं साथ में जो लगे हुए, जो हस्तिनापुर से बंधे हुए हैं, वो देखते हैं क्या वो करते हैं।
पूरन अहीर का मन क्या कहता है? सेकंड पे किसको छोड़ेंगे आप?
नहीं, सेकंड वाली ऐसी कोई बात है नहीं।
जी।
और मैं दोनों को लगभग समान देखता हूँ इनको कि दोनों बारी हैं और दोनों जैसी स्थिति है।
हम्म। इक्यावन हज़ार से जीत रहे हैं।
हाँ, इक्यावन हज़ार प्लस वोटों से पक्का।
पक्का? ऐसा तो नहीं फॉर्म उठाएँगे?
अरे यार, संभव ही नहीं है चीज़ तो। पूरन अहीर यहाँ का बच्चा बच्चा जानता है क्या स्थिति है।
हाँ।
और मैं पूरन अहीर, मैं अकेला पूरन नहीं हूँ, जब जनता मेरे साथ है तब मैं पूरन हूँ।
हम्म।
और विश्वास है लोगों का, पूरन अहीर एक विश्वास है।
पार्टी का प्रेशर आ गया ऊपर से कि नहीं लड़ना चुनाव, कहीं एडजस्ट करने कर लेंगे आपको।
अरे कोई प्रेशर नहीं होता साहब, पार्टी का प्रेशर कौन करेगा? नहीं, कोई एडजस्ट मेरे को, मैं समझौते की राजनीति करता ही नहीं हूँ साहब।
जी।
समझौते की राजनीति करता तो कब कहीं मैं उनके पीछे पूंछ हिलाता मिलता आपको। मैं पूंछ हिलाने बिल्कुल बिल्कुल, और गले में पट्टा डलवाना और पूंछ हिलाना मेरे को पसंद है नहीं।
तय कर लिया चुनाव लड़ना।
जिन लोगों को निपटा सरकार भाजपा की बनेगी पक्का।
सरकार तो भाजपा की बन रही प्रदेश पक्का। केंद्र में मोदी और इस बार चुनाव लड़ना, इक्यावन हज़ार से जीतना।
केंद्र में मोदी बिल्कुल चुनाव लड़ेंगे, बिल्कुल जनता के सम्मान में और जनता के हक में जो है आवाज़ बुलंद करके और पूरा क्षेत्र चुनाव लड़ेगा और लड़ेंगे, जीतेंगे।
चुनाव परिणाम के बाद पूरन भाई मैं आपसे बात करूँगा।
बिल्कुल बिल्कुल स्वागत है।
ऊँट किस करवट बैठता है,
ऊँट तो जो करवट आप इंतजार करोगे, करवट तो कहाँ गया, ऊँट तो ऐसे जो इक्यावन हज़ार का अंतर जो आएगा, ऊँट तो वहीं खड़ा है।
वहीं खड़ा रहेगा,
हाँ, और इक्यावन हज़ार का जो अंतर बता रहा हूँ, करवट कहाँ, करवट तो है ही नहीं यहाँ।
कुछ नहीं है।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, आपका बेटा आपके द्वारा।
तय कर लिया बिल्कुल। पब्लिक साथ, गाँव वाले साथ, आपका बेटा आपके द्वार। चलिए धन्यवाद, फिर कभी मुलाकात आपसे होगी।
धन्यवाद।
Thank you.